असलाव अरिक्म कैसे आप लोग ठीक हैं अच्छा तो हमने पिछले लेक्चर में जो था उसमें हमने पैटी केश बुक के कॉलम समझे थे तो आज हम उसका क्वेशन करेंगे कि पैटी केश बुक का क्वेशन कैसे अटेम्ट होता है तो आज वो तरीका हम समझेंगे अब एहम एंड कंपनी द्यूरिंग टूलाए 2020 यानि के एहमद हैं क्पनी का नाम एहमद है जुलाए 2020 में यह कहा है अब जूलाइ 1 त में में केशा में एक ही जूलाइ 1 सीनर एकाउंटेंट कैश दे चेक एंड गेर इपने पांच हजार रुपे अब आप लोगों ने जब question solve करेंगे तो यहां पर आप लोगों ने अपने आपको as a petty cashier mention करना है कि आप लोग company में as a petty cashier काम कर रहे है अब यह जो register है यह मेरे पास है सारा काम में कर रहा हूँ क्योंकि मैं company का junior accountant हूँ तो आप लोग जब भी petty cash book का question solve करेंगे तो अपने नाज़ेरी रख कर उसको solve करेंगे अब यहां पर देखें senior accountant ने हमें कितना यानी चेक cash करवा के दिया 5000 रुपे का आपने 5000 वसूल किये ठीक है इसके बाद next entry में कह रहा है paid for tea coffee मुझे यह बताएं tea coffee कौन से column में आता है मैंने कल आप लोग साथ column समझाए थे तो आप लोग क्या करेंगे सबसे पहले सारी की सारी transactions पढ़ेंगे कि कौन से entry कौन से column में आती है तो tea coffee entertainment में आती है तो आप लोग इसके सामने चोटा सा entertainment लेग लेंगे कि यह entertainment में आगा इसके बाद किया रहा है paid for taxi fare taxi fare convince में आता है तो इसके सामने चोटा सा लिख लेंगे convince फिर paid for TCS TCS postage and telegram में आता है तो हम लोग इसके सामने postage and telegram लेंगे फिर इसके बाद पाद पेड फॉर bus fare bus fare किस में आगा convince में ये भी आएगा तो यहां मैंने सामने इसके साथ convince लिख लिए लिए फिर इसके पाद paid for pen pencil Pen pencil किस में आगा transportation में तो मैंने इसके सामें h3 transportation Nicholas कि liya तो आप लोग सबसे पहले किता ये करेंगे कि सारी के सारी ट्रांसκ्शन पढ़ेंगे जो जिस कॉलम में आएगा उस कॉलम के नाम आगे लिख लेंगे इससे आप लोगों को format बनाने में असानी होगी देगे हमारे पास जो format बनता है यह मेरे पास एक जैसे रिजिस्टर है तो आप लोग क्या करेंगे यह वाला जो पेज़ डबल पेज़ पे आप लोग इसका क्वेशन सॉल्फ करेंगे अगर आप लोग पेपर कर रहे हैं आपने इस पेज़ पे कोई और क्वेशन कर लिया अब लोग पैडिकेश लोग तर्फ फॉर्दा मंत ओफ लिखेंगे फिर आप लोग करेंगे क्या रिसीट्स डेट पर्डिकुलर वाउचर नंबर और टोटल पेइमेंट तक बिड़ा आप लोग लफ पेज में लिखेंगे यानि कि इसका फॉर्मेंट जो है यह लेफ पेज में आएगा टोटल प आपर इंटर्टेंट्मेंट का कॉलम बना लेंगे दूसरा किसका जिकर हो रहा है कन्वेंस का तो मैं फिर कन्वेंस का कॉलम बना लूँगा पिर इसके बाद पोस्टिज एंड टेलिग्राम का जिकर हो रहा है पोस्टिज एंड टेलिग्राम की कॉलम मैंने बना लिया इसक इसके बाद Supplies का जिकर दिकर मोखिगा है, आफिस Supplies का कॉल्म बना लोगा, अचा, इसके बाद Sunrise का जिकर हो रहे है, तो आप लोगो झे कर चार नहीं क्यों का करेंगे छार लीज़ा दियम कंड़ आप लिलेगे सेंड्राइस का कोलम एंड में लेकर जाएंगे. अब संड्राइस के बाद फिर हमारे पास बान गорм बन गया है. अब देखे, एक कोलम सात्माँ था, डराइंग का, इसमें डराइंग का जिकर होा नहीं है, तो वो कॉलम हम ने नहीं बनाया. अब आते हैं हम इसको solve करने की तरफ अब देखें हमें senior accountant ने कितना चेक cash करवा के दिया है 5000 का Receipts का मतलब क्या है? Receipts का मतलब है वसूली आप लोग अपने पास लिखेंगे कि आपने कितनी वसूली किये है कितनी वसूली किये है 5000 रुपे हमने वसूल किये है इसकी date क्या है बेड़ा यहां पर 2020 लिख लेंगे बीच में लाइन लगाएंगे यहां पर लिख लेंगे July 1st यानि 5000 हमें July 1st को मिले particular में बेड़ा आप लोग उसको डिस्क्राइब करेंगे कि हमें क्या मिले हमें मिला है पैटी कैश फंड जो बेड़ा किसी मखसूस काम के लिए पैसा दिया जाए उसको फंड का नाम दिया जाता है तो हमने यहां पर लिख लिए पैटी कैश फंड के हमें 5000 पैटी कैश पारिंग में कुछ एमाउंट दी झाल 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 पूरी के पूरी हाँ संड्राइस तर अब इन सब को सम करेंगे नीचे लेएंगे तर फाइफ पास तर फाइफ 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 थाउजर्ड फाइफ हांडर्ड तू है और यह होगया हमारे पास 3000 करें, यहां तक लेर हो गया, आप लोग जब सारी केज़कूलेशन कर लें, सब को समकर के नीचे लिख लिए, अब आप लोग क्या करेंगे? हमने वसुल कितनी किये है, पांच हजार, टोटल पेमेंट कितनी हुए, तीन हजार की, यानि हमने वसूल किये थे टोटल पांच हजार रुपे हमने पूरा महीना इखराजाच चलाए तो हमें पता चला कि हमने टोटल 3000 यानि एक्सपेंस यानि खर्च कर लिए अब हमने जाके हिसाब भी सीनियर अकाउंटेंट को देना है अब आपने हैं साब ऐसे बनाना है कि सीनियर अकाउंटेंट पैड़ी केश भुक देख के पता चल जाए उसको के हाँ इतने खर्चों हैं इतने बकाया बज़ गया अब मैंने इसको इतने देने आपको कुछ बोलने की जरूरती ना पड़े तो आपने कल्कुलेशन इस तरह करनी है अब देखें बड़ा फाइफ थाउजन में से थ्री थाउजन चले के बकाया कितने बज़ गये बड़ी रखम में से चोड़ी रखम को माइनस करके बकाया चोड़ी रखम के नीचे लेखेंगे पांच हजार में से तीन हजार चले गये कितने बकाया बज़ के दो हजार आप लोगों ने ये जो दो हजार रुपे लिखे हैं ये बकाया है ना मेरे पास 5000 में से 3000 चले गए अब मेरे पास balance बकाया कितना बाज़ गया 2000 जिसको मैं carry forward करूँगा जिसको मैं आगे forward करूँगा इस महिने मेरे पास और गुंजाश नहीं है चलाने की मैं इसको अगले महिने में चलाओंगा ये करने के बात अब आप खर्चा और बकाया दोनों क वो जमा कर के कन्फॉर्म करेंगे आपने एक्सपेंस ठीक या नहीं किये या उपने अपने इसब ठीक या नहीं किया थो आप लिके इसंब करें,aaa जिए, तो आप डूरों को कितना आ रहारा है, फाइफ ताउजन रूलाव के बिलकुल आमने सामने नहीं लिकेंगे। रूल अभी से थॉली वाले कॉलम में यह 2.000 रूपेज लिकेर हैं, आरे यहां पर जुलाय का बाद कऊन सा महा रहता, अगस्त, आगस्त इस अगस्त्वर लिकेंगे हैं, यहां पर लिकेर बैलन्स जनननकी कि ब्राफ ». BF का मतलब brought forward है यानि कि जुलाय का महीना कह रहा है मेरे पास और गुंजाश नहीं है मैं इसको आगे forward कर रहा हूँ August का महीना कह रहा है brought का मतलब ले लेना कि ये 2000 मुझे दो मैं इस महीने में आगे लेके चलता हूँ तो अब आपनी August का महीने में 2000 आगे लेके चलने है ये हिसाब करके आप जाते हैं senior accountant के पास senior accountant जैसे देखता है वो देखता है कहां 5000 में से 3000 चले गए बकाय 2000 बच गए दोनों के calculation करके 5000 अब ये 2000 इसने वसूली में लिख लिए वसूली में लिख लिए तो इसका मतलब इसके पास 2000 रुपे बकाया बच गए जो इस महीने में इसने चलाने है अब आपनी जितना खर्च किया होता है अक्सर हमारे पास required में आ जाता है कि replenishment of petty cash fund dispersement of petty cash fund तो आपनी जितना खर्च किया होता है उतना आपको senior accountant दोबारा दे रहता है तो आप यहां पर वो show करेंगे कि आपने 3000 खर्च किया है तो आप लोग बेड़ा यहां नीचे 3000 दोबारा लिखे अगस फस लिखेंगे और यहां पर दोबारा लिख लेंगे petty cash fund यानि आपको यकम तारीक को दोबारा जितना हमने खर्च किया था उतना आपको दोबारा मिल गया अब दो और तीन के तोटल 5000 पूरे हो गए एक दफ़ा दोबारा समझ लें 5000 में से 3000 चले गए बगाय कितने मच गए 2000 इसके सामने हमने लिख लिए balance carried forward balance carried forward लिखे अब हमने खर्चा और बगायर दोनों को जमा किया 5000 के बराबर आ रहा है इसका मतलब हमने इसाब ठीक किया rule of किया rule of के बाद नीचे जुलाय का महीना कहरा है कि ये 2000 में आगे forward करो मेरे पास और गुंजाश नहीं है तो अगस का महीना कहता है broad broad का मतलब लेना कि 2000 में यहां से आगे लगी चलता हूँ तो आप ने अपने पास 2000 उपे लिख लिए कि मेरे पास इस मेहने में 2000 बचे हैं जो अगले मेने में चलाऊंगा ये करके senior accountant को दिखाया senior accountant देखा उसको पता चल गया कि 2000 बच गये तो उसे आपको दुबारा चेक 3000 का दे दिया कि जा कि कैश करवा हूँ तो दुनों को मिलाके फिर 5000 बनते हैं आप लोग क्या करते हैं पेज पलटाते हैं और उपर फिर 5000 लिख के सर की सर ट्राश्रिक्शन दुबारा स्टार्ट कर लेते हैं उमीद है कि आप लोग को यह समझ आ गया होगा तो हमारे पास यह पैड़ी के आश्बॉक का क्वेशन था जो में आज आप लोग समझाना था इंशाल्ला नेक्स्ट लेक्शर में फिर मैं आप से मिलूँगा तब तक के लिए अजाज़त चाहतूं को कि अलाँ आफिस